जय सत्तम्सी दाइनमें दोस्तों मैं एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूँ अपने यूटूब चैनल साथा सी दिमें दोस्तों आज का जो अमारा नुष्खा होगा वो होगा आखों के उपर यानि आईज के उपर बालों के उपर और दांतों के उपर एक नुष्खे से जो है ये तीन परकार के रोग जो हैं समापत होंगे दोस्तों मैं नुष्खा बताने से पहले आपको बता दूँ अगर आप आध्यातम के बारे में विश्तिरिक जानकारी चाहते हो और रियल जानकारी चाहते हो तो मैंने अपने वीडियो के डिस्क्रिप् किस प्रकार उसको सेवन करना है दोस्तों एक ओजदी होती है गोरक मुंडी उस ओजदी का तना पते मतलब जो पूरा का पूरा होता है उस गोरक मुंडी को पूरा का पूरा आपको लेना है लेने के बाद आपको जो है उसको चाया में सुखा देना है चाया में सुखा देन दोस्तों और उसका पूट काई पोडिघा बना लो तो यह को गन्डिक Понक ट्यार होरा है मान लो पचास गराम ये तयार हुआ है तो इसमें जो है पचास गराम ही मिश्री होती है अपनी दागेवाले वो मिश्री मिला दो और इसमें पचास गराम ही अपना देशी गी मिला दो हो सके तो गाएंगा गी मिलाओ बाकी जो है देशी गी मिला दे इसमें और इसको जो है किसी चिकने बरतन में रखें चिकने बरतन आते हैं मिटी सी के उन में रख दो और रखने के बाद जो है इसका सेवन कैसे करना है दोस्तों इसका सेवन जो है छैमा से सुभै और छैमा से साम को गाएं के दूद के साथ सेवन करें इसको यानि गाएं का दूद ह वह जरूरुट से बैनसका भी नहीं चलेगा और किसी चीज कानी है। गाए का ही दूद दोस्तों और इसको जो है शेवन करो। अब जब आप इसको सेवन करो गए तो इसके फायदे क्या-क्या होँगे। इसके जो है दोस्तों, बहुत ही जबरदस्थ पायदे हैं। समय से पहले जो बाल सफेद हो जाते हैं वो सफेद नहीं होंगे काड़े हो जाएंगे दोस्तो आप इसको सेवन करो सेवन करने से आपको जो इसके चमतकारिक फायदे मिलेंगे सेवन करो दोस्तो आप इसको सेवन करने से आपको चमतकारिक फायदे मिलेंगे इस चीज की जो है मैं गारंटी देता हूँ दोस्तो अगर आपने अमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें साथ में बैल का आइकन भी दबा दो और अमारी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करो तो दोस्तो मैं आपसे मुलाकात करूँगा अपनी अगली वीडियो में एक ऐसा ही नुष्खा लेकर तब तक के लिए जै हिन वंदे मात्रम जै भारत जै सत्तोंसी दाए नमे